आज इस वीडिया में जिस मोबाइल वाइस के बारे हम बात करने वाले हैं वो इन्फिनिक्स की मोबाइल वाइस है इस मोबाइल वाइस का नाम इन्फिनिक्स नोट 7 है यह मोबाइल वाइस इन्फिनिक्स नोट 7 जिस स्पेसिफिकेशन के साथ आपको देखने को मिलती है वह काफी aggressive specification देखने को मिलती है अगर इसके main highlighting जो features उनके बात की जाए तो वह इसका chipset और इसका back camera है जो के 48 Megapixel का back camera है और इसका chipset यहाँ पे आपको Helio G70 देखने को मिलता है यही same chipset आपको Realme C3 में भी देखने को मिलता था जिसमें इसने काफी अच्छी performance दी थी Infinix Note 7 आपको एक 5 और cutout में देखने को मिलती है यह भी इसका main highlight feature इसका जो अगला main highlight feature है वो इसका side mounted fingerprint sensor है जो के power button और on off key के लिए भी use हो ज्यादा detailing करते हैं बाद में इसकी detail चेक करते हैं box की तरफ जाते हैं और यहाँ पे आप box से content के बात का लिए तो box पे on front आपको mobile device देख users लिखे होए हैं वह हम आप बाद में discuss करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको फ्लैप देखने को मिलता है वहां पर आपको silicon case देखने को मिल जाते है और साथ आपको एक screen protector बे देखने को मिलता है इसका पांच और cutout है तो जैसे कोई mobile device नहीं आती तो उसका उस same size में जो screen protector आपको market में नहीं देखने को मिलता है यह काफी अच्छी बात है कि Infinix ने यह screen protector मोबाइल में हमें वेल कर दिया है जो आपको silicon case देखने को मिलता है वह काफी अच्छी quality को यहां पर आपको देखने को मिलता है उसके बाद अगर charging की बात का लिए तो वह भी इसके main highlighter feature है यहा और यहां पर fast charging को specially mention भी किया गया है उसके बाद अगर यहां पर बात कर लिए इसकी connectivity की यहां पर आपको micro USB connectivity देखने को मिलती है अगर यहां पर डिस्प्ले की बात कर लिए IPS LCD पैनल देखने को मिलता है जिसका side 6.95 inches है जो के एक काफी बड़ा display आपको देखने को मिलता है अगर यहां पर pixels की बात कर लिए यहां पर आपको 720 by 1600 के pixels देखने को मिलते है अगर PPI density के बात कर लिए और यहां पर आपको 258 PPI pixel density देखने को मिलती है जो के इस price range में आपको कफी अच्छी देखने को मिल रही है डिस्प्ले की बात करने का बाद अगर इसके processor और chipset पकार क कि बात कर लिए तो यहां पर आपको Android 10 आप देखने को मिलते है और साथ XOS का वर्जिन 6 Dolphin 6 वर्जिन देखने को मिलते है जो के Android 10 बेस्ट है और उसके बाद एकर इसके processor की बात कर लिए तो यहां पर आपको एक OctaCore processor देखने को मिलते है जिसमें 2 लोट 2.0 GHz की देखने को मिलती है और 6 लोट 1.7 GHz की देखने को मिलती है इसके बाद अगर इसके chipset के बात कर लिजाए जहां पर आपको Mediatek का Helio G70 देखने को मिलते है जो के 12 लेनों में अर्गिटेक्ट्चर बेसिक chipset देखने को मिलते है आपको यहां पर उसके बाद GPU के बात कर दिजाए तो यहा साथ आपको Helio G80 देखने को में रहा था यह डिफरेंस इन दोनों में है इसके बाद अगर इसके camera department के बात क्या लिजाए आपको देखने को मिलते है वह 48 Megapixel का camera f1.7 aperture के साथ देखने को मिलते है इसके बाद 2 Megapixel का आपको Macro Sensor देखने को मिलते है जो कि आपके Macro Shorts में जोगा और इसके साथ आपको एक dedicated low light video recorder देखने को मिलते है और अगर फ्रंट की बात का लिजाए तो फ्रंट की camera पांच होल काट आउट में रखा गया है यानि आपको left side on top यहां पर आपको camera देखने को मिलते है यह camera आपको देखने को मिलते है वह 16 Megapixel का camera है अगर फ्रंट पर video recording देखने को मिलती है इसके बाद अगर इसके sim situation के बात कर लिजाए तो यहां पर आपको full flash sim slot देखने को मिलती है यहां दो sims और एक micro sd card आप इस mobile phone में at a time लगा सकती है अगर इसके variant के बात कर लिजाए तो यहां पर आपको 6 GB और 123 GB वाला variant भी देखने को मिलता है और आप 6 GB और 123 GB वाले variant के प्राइस के बात कर लिजाए तो यहां पर आपको उसके प्राइस देंज 28,999 यानि 29,000 देखने को मिलती है जो के काफी अच्छी प्राइस देंज यहां पर रखेगी इन फिनिक्स की तरफ से अगर यहां पर connectivity और battery के बात कर लिजाए तो यहां पर आ यहां पर फिर पिता दोंगा, 18W का फर्स चार्जर आपको इंदा बोक्स देखने को मिलता है और सादकर इसके colors की बात कर दीजाए तो यहां पर तीन color देखने को मिलते है एक आपको यहां पर forest green देखने को मिलते है और जो दूसरा color आपको देखने को मिलता है वह एथर black है लिए तो त्साडो आपको एंपनेयों को मिलता है मोगी थैभ अगर इसके इस सीमिलरेरीटी के बात ओए जाए तो यह बैक डिजाइन जो आपको डाइमेंड पैट्रूस आप इसे कह सकते हैं यह रियल में फाइव के सीरीज थी उससे सिमिलर है कुछ पर इसमें आपको यहां पर रेंबो शेट्स भी देखने को मिलते हैं और चाहद आपको ग्रेटिन रोक्स डाइमेंड काट्स में देखने को मिलती है और साथ यह एक यह इसके डिजाइन के बाद क्या लइजाए तो वह भी याद यह बहुत बड़ा रांड है जिसके अंदर आपको यह अपने चार कैमरे और कौरड ऐलेड़ी फ्लेश देखने को मिलती है अकर इसके फिंगर्प्रिंट और यहां पे आप मांट़ेट जो कि हाइले डा इन फीचर में है और साथ चाहत यह साइड मांटब इंगर पेंट ऑन ऑफ बटन का भी काम करेंगा और फिंगर पेंगर सेंसर का का करेंगा फ्रांट पर फेश आईडे की स्पोर्ट भी आपको मिल जाती है आपके इन्फिलिक्स नोट से हमने के बार में क्या ख्याल आते हैं आपको यह मुबाइल उच्छ पसांद आई है कि नहीं आई कमेंट सेक्स में मुझे जुरूर बताईएगा आज की वीडियो में इत